और आगे बढ़ते हैं कट्वा में पाँजवानों के शहादत हुई है ये सब ही उत्राखंड के रहने वाले हैं लेकिन हिंदुस्तान में अब मोतोर जवाब देने की आतंगबादी को तैयारी कर ली है देखे रिपोर्ट कट्वा में हुए इस आतंगी हमले में पाँजवानों की शहादत हुई है ये सब ही उत्राखंड के रहने वाले हैं शहीद होने वाले सैनिकों में नायब सुवेदार आनन सिंग रुद्र प्रिया के कंदखाल गाउं के रहने वाले थे हवलदार कमल सिंग पोड़ी के पापरी गाउं के रहने वाले थे नायक विनोद सिंग डोईवाला भनिया वाला के रहने वाले थे राइफल मैन अनुजनेगी पोड़ी गड़वाल के डोब्रिया गाउं और राइफल मैन आदर्शनेगी टिहरी गड़वाल के 30 डागर गाउं के रहने वाले थे शहादत की खबर सुनकर जवानों के घर में गम का माहूल है 29 साल के विनोद सिंग का परिवार डोई वाला में रहता है विनोद तीन महीने पहले बेटी के जन्म के मौके पर घराये थे उनका एक साल का बेटा भी है आदर्श नेगी के गाउं में उनकी शहादत की सूचना मिलते ही शोक की लहर चागई आदर्श महस 26 साल के थे और साल 2019 में वो गढ़वाल राइफल में भरती हुए थे पीपली धार से उन्होंने बार्वी पास की उनके पिता गाउं में खेती करते हैं आदर्श आखरी बार फरवरी में घर आये थे आतंकी हमले में तीन जवानों की हालत गंभीर है हमले के चश्मदीर भी सामने आये हैं उनका क्या कहना है आईए सुनते हैं कट हुआ में आतंकी हमले के बाद सीना ने ओपरेशन को तीज कर दिया है आतंकीों को जहन्नुम में पहुचाने के लिए युदिस्तर पर तलाशी अभ्यान चल रहा है ओपरेशन में इस्पेशल फोर्स को उतारा गया है रात में हेलिकोप्टर से विशेश कमांडो कट हुआ पहुचे जेंगल में छिपे आतंकीों की नाइट विजन, कैमरे और ड्रोन की मदद से तलाश की जा रही है हेलिकोप्टर की भी मदद ली जा रही है इस ओपरेशन में स्पेशल फोर्स, जम्मू कश्मीर पुलिस, एसोजी और अर्थ सैनिक बल भी शामिल है आतंकी संगठन कश्मीर टाइगर्स ने हमले की जिम्मेदारी ली है पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आई एस आई भारत के खिलाफ लगातार साजिश रच रहा है पीयोके में कई लॉंचिंग पैट्स एक्टिव हैं जहां से लगातार आतंक्यों की घुसपैट कराई जा रही है बारिश के मौसम में घुसपैट बढ़ गई है अभी आतंक्यों की घुफिया और इतनी जादा तादाद में क्यों हो रहे है उसकी दो कारण है पहला कारण ऐसा है कि बारिश के समय पर जब बहुत तेज बारिश होती है तब जो इनके इन्फिल्ट्रेटिंग रूट से वो रूट से अंदर आना बहुत असान हो जाता है क्योंकि बारिश के समय पर तोड़े से जो रूट सोते वो उपन हो जाते है और वहां से आना बहुत असान होता है दूसरी चीज ऐसी कि लोकल का सपोर्ट अभी उनको मिल रहा है जो बहुत एक सरप्रेजिंग चीज है लेकिन ये भी लोकल का जो सपोर्ट है ये सिर्फ कुछ-कुछ पकेट्स में उने मिल रहा है हर जगे पर कश्मीर में नहीं मिल रहा है आतंकी हमले में शहीद हुए उत्राखंड के जवानों को सियम पुशकर सिंग धामी ने श्रद्धांजली दी है भारत मता के लिए आने अप्टे है करणों का बलिधान की है सरुच बलिधान की है हम सब गर्ब हैं उनकी साहदत पर मैं भभवान सफरापना करूंगा कि भभवार उनको अपने से जड़ों में स्थान दे और उनके परिवार की लोगों को हिंदुस्तान के जवानों के सक्त एक्षन से आतंकी बुरी तरह पस्थ है घाटी में उनकी साजिश नाकाम हो रही है जिससे अब जम्मू में आतंकी वार्दातें बढ़ गई है कठवा में आतंकीों ने अपनी कायरता का एक और सबूत दिया है लेकिन वो याद रख लें लेकिन वो याद रख लें वो कहीं भी छिपे हो भारतिय सेना उन्हें ढूंड कर उन्हें असली जगह जल्द पहुँचाएगी बिरो रिपोर्ट न्यूजेटी